पड़ोसियों के घर में झांकना गलत बात है, लेकिन अगर आप प्रेम से झांक रहे हो तो बुराई नहीं है, उनकी खुशी के लिए झांक रहे हैं। श्रीलंका और नेपाल का मुकाबला होने जा रहा है Florida में और इस मुकाबले के लिए दोनों ही बहुत तैयारी कर रहे होंगे, लेकिन श्रीलंका टी ट्वेंटी विश्व कप के पहले दो मुकाबले हार चुकी है, तो क्या सैयद वो ये कह रही है कि अच्छा चलता हूँ, दुआओं में याद रखना?
<laughs> नहीं नहीं, ऐसा उम्मीद हमें नहीं रहेगी बिल्कुल। और श्रीलंका की अगर बात करें तो वापसी के लिए टीम जानी भी जाती है और इनके पास आप देखिए ऐसा नहीं है कि तरकश में तीर मौजूद नहीं है, आपके पास एक से बढ़कर एक खिलाड़ी मौजूद है, चाहे बल्लेबाजी की बात हो, गेंदबाजी की बात हो। लेकिन एक होता है ना कभी-कभी कि जो चीज़ होती है वो क्लिक नहीं करती है, कुछ फैसले गलत हो जाते हैं। मतलब एग्जाम्पल के लिए न्यूयॉर्क में जो उन्होंने साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेला, ऐसे पिच पर जहां पर वो पहले बैटिंग उन्होंने ले ली, अगर वही शायद कुछ और होता तो मामला बदल सकता था।
हम्म। हम्म।
मुझे उम्मीद है सूर्यांशी कि कहीं ना कहीं ये जो मुकाबला है ना नेपाल के अगेंस्ट, ये इनको एक ऐसा टॉनिक दे सकता है जहां से इनकी गाड़ी फिर तेजी से आगे बढ़े और फिर अगले दोनों मुकाबले जीत के, यानी ये और लास्ट वाला जीत के सुपर एट के जो चांसेस हैं उसमें वो हाथ खड़ा कर रखे।
हम्म। तेजी से आगे अगला मुकाबला। हम्म। हम्म। थोड़े से चांसेस कम लग रहे हैं, क्योंकि आप अगर टीम ग्रुप डी की बात करें तो जहां पर साउथ अफ्रीका है, बांग्लादेश है, नीदरलैंड है, नेपाल है और श्रीलंका है। श्रीलंका सबसे नीचे पर है और दो मुकाबले वो हार चुकी है और अभी जो दूसरा मुकाबला होगा नेपाल के जज्बात, वो सिर्फ एक ही मुकाबला है नीदरलैंड का।
हम्म। बिल्कुल, लेकिन इस इस चीज में अगर आप देखेंगे सूर्यांशी तो मैं इसको अपसेट तो नहीं कहूंगा, लेकिन इनके लिए एक जो चीज अगेंस्ट गई है वो ये गई है कि बांग्लादेश के खिलाफ जो मुकाबला था वो मुकाबला ये हार गए और उस मुकाबले को हारने की वजह से ये इस पोजीशन में है कि अब शायद दूसरों के रिजल्ट पर भी भरोसा करेंगे।
हम्म।
लेकिन पहली चीज ये है कि आप दूसरे के रिजल्ट क्या होते हैं, कौन जीतता है कौन हारता है, उससे बेहतर है कि आप अपने मुकाबले जीतिए और पहली जीत सबसे इंपॉर्टेंट होती है। इसलिए नेपाल के अगेंस्ट नई जगह Florida, आपने अब तक जो दो मुकाबले खेले हैं एक ऐसे पिच पर खेले हैं जहां पे शायद रन्स उस हिसाब से नहीं बन रहे थे।
हम्म। लेकिन डैलस में तो अच्छा था।
हाँ हाँ, लेकिन डैलस में जो मुकाबला इनका बांग्लादेश के खिलाफ, वहां वाले में आप देखिए कि थोड़ा सा पिच फंस कर आ रही थी।
हम्म।
रिशाद हुसैन ने बड़ा अच्छा उसका फायदा उठाया था उससे सूखी पिच का। तो ये Florida में अब जब शिफ्ट हो रहा है, यहाँ पर बैटिंग के लिए अच्छी मानी जाती है बनिस्बत, तो उम्मीद हमको यही रहेगी कि इनके बैटर्स चले उस हिसाब से और फिर एक तगड़ा मुकाबला देखने को मिले।
एक कमी तो कहीं ना कहीं नेपाल की है, वो जो पकड़ ली नीदरलैंड में। वैसे डैलस में जब वो खेल रहे थे तो आपने क्राउड देखा था नेपाल का, इतनी ज्यादा भीड़ थी, इतना ज्यादा शोर था सिर्फ नेपाल के लिए।
हम्म।
लेकिन वहां पर ना एक कमी जो है वो लगता है नीदरलैंड ने पकड़ ली, वो ये कि पहले ही जो पावर प्ले में सिर्फ उनतीस रन बना पाई थी नेपाल, तो ऐसे में लग रहा है कि वहां पर कहीं ना कहीं फंस सकते हैं अगर श्रीलंका के पेसर्स वहां पर काम कर जाए तो।
बेशक बड़ा अच्छा पॉइंट आपने उठाया, खासतौर से अगर आप उनकी गेंदबाजी को देखें श्रीलंका की भी, जिस हिसाब से तुषारा है, वहां पर पथिराना है, और ये दोनों ही गेंदबाज फायदा उठा सकते हैं। लेकिन जैसा मैंने पहले कहा कि अगर पिच बल्लेबाजों के लिए मुनासिब है, जहां पर आप पैर आगे निकालें और फटाक से शॉट खेल सकते हैं, आप टाइम अच्छा कर सकते हैं, हैंड आई कोऑर्डिनेशन अगर आपका अच्छा है वहां पर आप शॉट लगा सकते हैं, तो शायद फिर ये स्विंग सीम वाली चीज जो हमने देखा था नीदरलैंड्स वाले मुकाबले में वो ना मिले। अगर वो नहीं मिलेगी तो फिर नेपाल के पास एक से बढ़कर एक बल्लेबाज हैं, कप्तान रो, Rohit Paudel से लेकर दीपेंद्र ऐरी भी हैं, जो फिर भुगत सकते हैं खामियाजा फिर srilanka उसके बाद।
हम्म। दीपेंद्र सिंह हम्म, लेकिन एक बात तो माननी पड़ेगी, दोनों ही टीम के पास ना अच्छे गेंदबाज है। और आप देखिए srilanka का वो दौर था जब स्पिनर्स ज्यादा होते थे, लेकिन अब जो है उनके पास पेसर्स अच्छे हो गए।
हम्म हम्म लेकिन कप्तान हसरंगा को आप राइट ऑफ नहीं कीजिए, वो जरूरत पड़ने पर बड़ी अच्छी लेग स्पिन भी करते हैं।
हम्म, नहीं।
और जब लेग स्पिनर की बात आ रही है तो nepal के लिए एक खबर छोटी सी ये है कि इस मैच में तो नहीं, लेकिन वेस्ट इंडीज अगले जो दो मुकाबले nepal को खेलने हैं किंग्सटाउन में, वहां पर Sandeep Lamichhane उनके स्क्वाड में जुड़ जाएंगे। तो एक थोड़ी सी पॉजिटिव चीज उसके उनके लिए, लेकिन उससे पहले ये मुकाबला अगर जीत जाते हैं तो सोने पे सुहागा।
बिल्कुल सोने पे सुहागा होगा। और Sandeep Lamichhane जो है वो सबसे ज्यादा हाईएस्ट विकेट टेकर भी अगर टी ट्वेंटी फॉर्मेट में देखें, लेकिन इस मुकाबले में कौन जो सबसे ज्यादा विकेट लेगा, जो सबसे ज्यादा रन बनाएगा, वही टीम जीतेगी। सिंपल सा फॉर्मूला है, देखते हैं कौन अप्लाई करता है।
और आप क्या कीजिए, आप सिर्फ कमेंट करके हमें ये जरूर बताइए कि भाई nepal वाले इस बार क्या nepal कुछ अलग करने जा रही है? अपसेट पर अपसेट हम देख रहे हैं, क्या srilanka को हराकर भी अपसेट करेगी nepal? कमेंट कीजिए और देखते रहिए ESPNcricinfo time out Hindi.